गुड मॉर्निंग सभी प्रतियोगी छात्रों का सक्सेस ग्रुप में बहुत बहुत स्वागत है। पिछले दिनों पाँच वर्षीय संविदा नियम को लेकर छात्रों द्वारा काफ़ी विरोध प्रदर्शन किए गए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्म दिवस को बेरोजगारी दिवस के रूप में मनाया गया। इन सबको लेकर उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने अपना फैसला बदल दिया है। योगी सरकार अपना फैसला बदलने पर मजबूर हो गई है और कहा है कि ऐसा कोई नियम लागू करने की सरकार की कोई योजना नहीं है। ये सब विपक्षी दलों का भ्रामक प्रचार था। बड़ी अपडेट ये है कि छात्रों के आगे सरकार को झुकना पड़ा है और क्लियर कर दिया गया है कि ऐसी कोई योजना नहीं है। साथ ही साथ किसी को भी 50 वर्ष की आयु पर रिटायर नहीं किया जाएगा। किसी को भी 50 वर्ष की उम्र में ज़बरदस्ती सेवानिवृत्त नहीं किया जाएगा। सरकार का कहना है कि विपक्षी दलों ने छात्रों को भ्रमित किया है। सरकार ने ऐसी कोई घोषणा नहीं की थी और साथ ही साथ सरकार ने यह भी कहा है कि तीन लाख पदों पर नियुक्ति हेतु भर्ती प्रक्रिया तीन महीने में शुरू कर दी जाएगी। तो आइए जानते हैं इसके बारे में विस्तार से पूरी अपडेट। लेकिन अगर आप मेरे चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हो तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। साथ ही साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी साथियों को शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी को इसके बारे में जानकारी हो जाए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो आपको बता दें कि डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने शुक्रवार को प्रयागराज के सर्किट हाउस में कहा कि प्रदेश में सरकारी नौकरी में पाँच वर्ष की संविदा शुरू करने की सरकार की कोई मंशा नहीं है, ना ही रिटायरमेंट की आयु सीमा 50 वर्ष होगी। नौकरी में संविदा की अनिवार्यता को लेकर विपक्ष भ्रम फैला रहा है। राज्य सरकार द्वारा ऐसा कोई भी नियम पारित नहीं किया गया है और ना ही भविष्य में पारित किया जाएगा। तो इस प्रकार संविदा नियम जो लागू किया जाने की बात चल रही थी वो बिल्कुल ही समाप्त हो गई। संविदा नियम लागू नहीं किया जाएगा और ना ही किसी को 50 वर्ष की उम्र में रिटायर किया जाएगा। उन्होंने कहा कि आम जनता के बीच में झूठ फैलाने का काम सपा, बसपा और कांग्रेस के लोग कर रहे हैं। शुक्रवार की दोपहर प्रयागराज पहुंचे डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने कहा कि प्रदेश में सरकारी नौकरी की जो प्रक्रिया पहले थी वही आगे भी रहेगी।
प्रदेश में सरकारी नौकरी की जो प्रक्रिया पहले थी वही आगे भी रहेगी। इस विषय को लेकर जो भी भ्रामक जानकारी दी जा रही है वो सरासर गलत है। प्रधानमंत्री के जन्म दिवस के अवसर पर विपक्ष द्वारा तमाम जिलों में हुए विरोध प्रदर्शन को लेकर डिप्टी सीएम ने कहा कि केंद्र में मोदी सरकार के छः वर्ष और प्रदेश में योगी सरकार के साढ़े तीन वर्ष की तमाम उपलब्धियों से विपक्ष बौखला गया है और इसी वजह से वो सिर्फ जनता के बीच सुर्खियों में रहने के लिए युवाओं को गुमराह कर रहा है। विपक्ष के पास 2022 के लिए नहीं है कोई मुद्दा। डिप्टी सीएम ने कहा कि विपक्ष के लिए वर्ष 2022 में होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए कोई मुद्दा नहीं है, इसलिए वो इस तरह के भ्रामक प्रचार कर रहा है। अब आइए जान लेते हैं कि तीन लाख भर्तियों के संबंध में योगी सरकार का क्या कहना है और ये भर्तियों की प्रक्रिया कैसे शुरू होगी और कब से शुरू होगी और कितने पदों पर होगी। उत्तर प्रदेश में सरकारी नौकरियों को लेकर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने शुक्रवार को बड़ा ऐलान किया। उन्होंने प्रदेश के सभी विभागों में खाली पड़े पदों की लिस्ट तलब करने के साथ ही कहा कि इन पर अगले तीन महीने में भर्ती प्रक्रिया शुरू की जाए, जो अगले छः महीने में पूरी कर ली जाए। इसका मतलब कि तीन महीने के भीतर नोटिफिकेशंस जारी हो जाएंगे और इसके बाद छः महीने में प्रोसेस को कंप्लीट करने की बात कही जा रही है। आपको बता दें कि 21 सितंबर को मुख्यमंत्री योगी की एक अहम बैठक है। इसी संबंध में सीएम योगी सभी आयोगों और भर्ती बोर्डों के प्रमुखों से बैठक भी करने जा रहे हैं। जितने भी आयोग हैं और जितनी भर्ती बोर्ड हैं उनके जो प्रमुख हैं उनसे बैठक करने जा रहे हैं 21 सितंबर को। सरकारी भर्तियों को लेकर सीएम योगी ने कहा कि जिस प्रकार उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग एवं अन्य सरकारी भर्तियां हुई हैं, उसी पारदर्शी व निष्पक्ष तरीके से आगे भी भर्तियां तेजी से कराई जाएं। आपको बता दें कि साढ़े तीन साल में सबसे ज़्यादा यूपी पुलिस में हुई हैं भर्तियां। साढ़े तीन साल की योगी सरकार में अब तक हुई बड़ी सरकारी भर्तियों में एक लाख सैंतीस हज़ार पुलिस की भर्ती हो चुकी है। इसके अलावा पचास हज़ार टीचर की भर्ती हो चुकी है और एक लाख से अधिक अन्य विभागों में भी भर्तियां हो चुकी हैं अब तक। अब आप ये भी जान लीजिए कि मार्च 2017 से अब तक कितनी नौकरियां दी गई हैं, तो इनका कुल हो, टोटल होता है दो लाख चौरानवे हज़ार अस्सी। विभागवार चिकित्सा स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग में ग्रुप बी, सी और डी में आठ हज़ार पाँच सौ छप्पन, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत अट्ठाईस हज़ार छः सौ बाईस, प्राविधिक शिक्षा विभाग में तीन सौ पैंसठ, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में सोलह हज़ार सात सौ आठ, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड एक लाख सैंतीस हज़ार दो सौ तिरपन, सहकारिता विभाग में सात सौ छब्बीस, लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश में छब्बीस हज़ार एक सौ तीन, चिकित्सा शिक्षा विभाग में एक हज़ार एक सौ बारह, माध्यमिक शिक्षा विभाग में चौदह हज़ार, वित्त विभाग में छः सौ चौदह, उच्च शिक्षा विभाग में चार हज़ार छः सौ पंद्रह, नगर विकास में सात सौ। और भर्ती जो प्रक्रियाधीन है वो पुलिस विभाग में सोलह हज़ार छः सौ उनतीस और बेसिक शिक्षा में उनहत्तर हज़ार शिक्षकों की भर्ती ये अंडर प्रोसेस है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि चयन प्रक्रिया में शुचिता और पारदर्शिता हमारी नीति है। इसके पहले सीएम योगी ने शुक्रवार को कहा कि सभी विभागों में रिक्त पदों के सापेक्ष नियुक्ति प्रक्रिया को शीघ्र पूरा करने के लिए विभागों को रिक्तियों के आंकड़े उपलब्ध कराने के निर्देश दे दिए गए हैं। किस विभाग में कितनी वैकेंसी है इसका पूरा डिटेल मांग लिया गया है। चयन प्रक्रिया में शुचिता और पारदर्शिता हमारी नीति है और इसे प्रत्येक दशा में सुनिश्चित किया जाएगा। हमारे युवा साथियों में प्रतिभा है, क्षमता है और मेधा है। वर्तमान UP सरकार सभी को बिना भेदभाव के समान अवसर उपलब्ध करा रही है। सभी विभागों में रिक्त पदों पर चयन की प्रक्रिया शीघ्र आरंभ होगी और हमारा प्रयास है कि आगामी छः माह में सभी विभागों में चयन प्रक्रिया को संपन्न करा लिया जाए। तो ये थी लेटेस्ट अपडेट, नवीनतम जानकारी। अब पाँच वर्ष का जो संविदा नियम है बिल्कुल समाप्त है, वो लागू नहीं होगा। पचास वर्ष पर कोई रिटायरमेंट नहीं होगा और छः माह के भीतर भर्ती प्रक्रिया को संपन्न कराया जाएगा, ऐसा कहना है उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार का। तो वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी साथियों को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि सभी को इसको जानकारी हो जाए। Okay, thank you.